प्रिय विद्यार्थी मित्रो सरफदु सत्तारखन यूट्यूब चैनल में आपता मापका स्वागत है पाचवी कवीता है उम्मीद कमलेश भट कमल ने से लिखा है हमारे वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए हमारे चैनल को सब्स्राइब कीजिए इस 1969 को जफरपूर उत्तरपरदेश में हुआ कमलेश भट कमल गजल कहानी हाइकू साक्षातकार निबंद समिक्षा आदि विधाओं में रशना करते हैं वे परियावरन के प्रती गहरा लगाव रखते हैं नदी पानी सब कुछ उनकी रशनाओं के विशय है प्रमकृतिया है नखलिस्तान मंगल टी का कहानी संग रहा है मैद नदी की सोचता हूँ शंक सीप रेत पानी गजल संग रहा है अमलतास ये हाईकू संकलन है अजब गजब बाल कविता है तुइम बाल उपन्यास अब ये गजल जो है ये एक ही बहर और वजन के अनुसार लिखे गए शेरों समू है ये उड़्दू से ली गई है गजल के पहले शेरों को मतला और अंतिम शेरों को मकता कहते हैं पर तेक शेर एक दूसरे से स्वतंतर होते हैं प्रस्त गजलों में गजलकार ने अपनी मन्जिल की तरह बुलंदी से वढ़ने जी जी विशा बनाये रखने अपने पर भरोसा करने सच्चाई पर ढटे रहने आदी के लिए प्रेरिद किया है चले इसको पढ़ते हैं इसे समझने की कोशिश करते हैं और हर एक दिये गए इस गजल के शेर को समझते हैं वो खुद ही जान जाते हैं बुलंदी आसमानों की परिंदों को नहीं तालीम दी जाती उ अब कभी वर्रे कहते हैं कि पक्षियों को उड़ने की तालीम नहीं दी जाती जब वे अपने पंकों की शक्ती पर भरोसा करके खुले आस्मान में उड़ते हैं तो उन्हें ग्यात हो जाता है कि उन्हें कितना उपर तक उड़ना है इसी परकार हमें भी अपनी शम्ता पर भर लोसा करना चाहिए जो दिल में हौसला हो तो कोई मन्जिल नहीं मुश्किल बहुत कमजोर दिल ही बात करते हैं ठकानों की इस शेर में कभी वारे कहते हैं कि जब हम अपने लक्षे की और बढ़ते हुए से प्राफ्ट करने का विश्वास करते हैं अपने मन में रखते हैं तो किसी भी लक्षे तक पहुशना कटिन नहीं होता वे लोग कमजोर दिल वाले होते हैं जो मार की कटिंता से ठकान का अनुभा करते हैं इसलिए हमें किसी भी परिस्थिती में अपने होसले को तूटने नहीं देना चाहिए जिन्हें हैं सिर्फ मरना ही वो बेशक खुद कशी कर ले जिन्हें हैं सिर्फ मरना ही वो बेशक खुद कशी कर ले कमी कोई नहीं वरना है जीने के बहानों की इस विशाल संसार में जीने के लिए बहुत सी वज़ा है अनिक लोगों के लिए तो पूरा जीवन भी कम पड़ जाता है अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए ये इच्छाओं कहीं प्रकार की हो सकती है जिसे देश विदेश घूम कर वहां की संस्कृति के बारे में जानना पहाडों पर जाकर रंग बिरंगे फूल उचाएं से गिरते जहरने नदिया घाटिया आजी देखना और भी अनेक चीज़े है वरना जिने संसार में रहना ही नहीं है उनके लिए ये सब चीज़े कुछ भी नहीं होती है जिने है सिर्फ मरना ही वो बेशख खुदकशी कर ले कमी कोई नहीं वरना है जीने के बहानों की महकना और महकाना है केवल काम खुजबू का कभी खुजबू नहीं मोताज होती खदरदानों की सुगंद का सुभाव और सरवत्र सुगंदित वातावरन कर देना उसे प्रशंसा की खदरदानों की चाह नहीं होती इसी परकार गुनी विक्ती का सुभाव होता है करना वो यश की कामना के बिना अपना काम करता जाता है हमें हर हाल में तूफान से महफूज रखती है हमें हर हाल में तूफान से महफूज रखती है छटे मजबूत होती है उम्मीदों के मकानों की जिस परकार एक मजबूत मकान उसी उसकी दिवारे उसकी छटे हमें हर हाल मे तूफ़ानों से बरसाथ से बचाती है इसी परकार उमीद में आशाओं में बड़ी ताखत होती है उमीदों के सहारे हम कटिन से कटिन समय को भी काट लेते हैं परस्तितियों के अनकुल होने की आशा हमें साहस देती है कोई पक्का अरादा क्यों नहीं कोई पक्का अरादा क्यों नहीं तुझे खुद पर भरोसा क्यों नहीं कोई पक्का अरादा क्यों नहीं तुझे खुद पर भरोसा क्यों नहीं हे मनुशे तु अपने अरादों में पक्का क्यों नहीं है ऐसा कभी वर्रे पूछते हैं क्यों अपने लक्षे बदलता रहता है तुझे अपनी शमता पर भरोसा क्यों नहीं है अप रत्यक्ष रूप से कभी हमें संदेश दे रहें कि हमें अपना लक्षे निरदारित करना चाहिए फिर द्रण अश्य के साथ अपनी शक्ती पर विश्वास करके अपनी मन्जिल की और अग्रसर होना चाहिए बार बार लक्षे बदलने से हमारे पहले किये गए प्रियास विफल हो जाते हैं बने हैं पाउँ चलने के लिए ही तु उन पाउँ से चलता क्यों नहीं है इश्वार ने मनिश्य को पैड़ दिये हैं चलने के लिए और निरंतर गती शील रहते हुए अपनी मन्जिल की और बढ़ने के लिए और उसे बढ़ते रहना चाहिए मन्जिल कभी मनिश्य के पास नहीं आती हमें चलकर उसके पास जाना पड़ता है यदि चलना बंद कर दिया जाएगा तो मन्जिल भी मिलते मिलते हमसे दूर हो जाएगी बहुत संतुष्ट है हालात से क्यूं तेरे भीतर भी घुसा क्यूं नहीं है कभी असंतुष्जनक परिस्तिती और अन्याय को सहन करने के विरुद है कभी का मानना है कि देश और समाज में व्याप्त गटनाकारों को तत्वों के गटनाकारी तत्वों के प्रती सभी नागरिकों को रोश होना चाहिए एक स्वच्छ और स्वस्त समाज के निर्मान के लिए सभी को प्रयत्न शील रहना चाहिए तु जूटों की तरफदारी में शामिल तु जूटों की सरफदारी में शामिल तुझे होना था सच्चा क्यूं नहीं है अब कभी वर्रे इसमें कहते हैं कि हे मनुश्य तुम्हे इश्वर ने सभी सद्गुनों उससे परिपूर्ण बनाया है तुम सत्यवादी हो परफदारी हो तुम जूटे लोगों का साथ यूं दे रहे हो जूटा व्यक्ति कभी किसी का साथ नहीं निवाता आज उसका तुमसे स्वार्थ पुरा हो रहा है तो तुम्हें अपना मित्र मान रहा है कल जब उसका स्वार्थ सिद्ध हो जाएगा तो तुमसे उसकी मित्रता भी समाप्त हो जाएगी मिली है खुटकशी से किसको जन्नत तु इतना भी समझता क्यों नहीं है हमें इश्वर ने ये जीवन दिया है अच्छे काम करने के लिए बुरे काम उसे बिचने के लिए अगर मनुष्छ आत्मत्या कर लेता है तो आत्मत्या करने से उसका उसे जन्नत नहीं मिलती वो जहन्म में जा सकता है यने नर्क में जा सकता है और सदा सद काम करना चाहिए सभी का अपना है ये मुलक आखिर सभी को इसकी चिंता क्यों नहीं ये प्यारा देश भारत देश हमारा सब का है सब लोगों को इसकी चिंता करना चाहिए किसी भी देश की बेतरी के लिए इसके सबी निया अनिवासी जब प्रैतन करेंगे तब वो सबी का देश बनेगा और फलेगा पूलेगा तरखी करेगा किताबों में बहुत अच्छा लिखा है लिखे कोई कोई पढ़ता क्यों नहीं है किताब ग्यान का भंडार होती है इन किताबों में लोग पढ़ते क्यों नहीं है किताब विजय यात्राओं के बारे में है साइंस के बारे में सिद्धान के बारे में और संसार की असीम शक्तियों के वारे में है तो इसे पढ़ना चाहिए और हमने इसमें बहुजूद ग्यान को अरजित करना चाहिए उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगले वीडियो में दुबारा मुलाखात होगी खदा आफेज